ये नरेंद्र मोदी सरकार की नीति है, जो हथियार छोड़कर आता है उसके साथ आने वाले से भी ज्यादा विनम्रता से बातचीत कर कर जो वो मांगते हैं उससे भी ज्यादा देकर उनको विकास की मुख्य धारा में समाहित करना। और यही नीति का परिणाम है कि एक के बाद एक के बाद एक सभी जो पुरानी समस्याएं नरेंद्र मोदी सरकार को वारिस वारसा में मिली थी उसको हम समाप्त करते जा रहे हैं। जहां तक कार्बी आंगलोंग का सवाल है, हम लगभग Assam सरकार पांच वर्ष में एक हजार करोड़ रुपया एक क्षेत्र के विकास के लिए खर्च करेगी, प्रति बजट में दो सौ करोड़ रुपया। ये बहुत बड़ी बात है। आप लोगों के साथ वार्ता शुरू करने से पहले ही आपका था कि भाई हमारा Delhi में कोई भवन नहीं है, इसका शिलान्यास हुआ था, हेमंत जी और सर्वानंद जी दोनों थे उस वक्त। तब मैंने कहा था कि आप एक बार वार्ता को पटरी पर चढ़ाइए, ये हमने एक हमारी ओर से शुरुआत करी और आज आप जाकर देखिए भवन का कामकाज बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है और कुछ ही समय में कार्बी आंगलोंग से आने वाले भाइयों बहनों को Delhi में अच्छी रहने की सुविधा मिल जाएगी। और आज जब एग्रीमेंट हो रहा है तब मैं इतना जरूर कहता हूं कि नरेंद्र मोदी सरकार की नीति है कि जो एग्रीमेंट को हम करते हैं वो एग्रीमेंट की सभी शर्तों का पालन हमारे ही समय में हम पूरा करते हैं। ये हमारा रिकॉर्ड है। चाहे बोडोलैंड का एग्रीमेंट हो, चाहे ब्रू समझौता किया हो, चाहे त्रिपुरा के एनएलएफटी का समझौता किया हो, चाहे कार्बी आंगलोंग का किया हो। मैं आप लोगों को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आगे के तीन समझौते जो हमने करे हैं इसके अस्सी प्रतिशत से ज्यादा शर्तें पूरी हो चुकी है और बोडोलैंड में तो लगभग लगभग सब पूरा हो चुका है। ब्रू समझौतों में भी परसों ही मैंने रिव्यू किया था, लगभग बारह सौ लोगों का रहने का पूरा व्यवस्था बन चुका है, उनको जमीन आवंटित कर दी गई है, उनको कार्ड दे दी गई है, खाने पीने की व्यवस्था कर दी है, अच्छे स्कूल बनाए जा रहे हैं। और दो हज़ार बाईस आते आते ये पूरे ब्रू शरणार्थियों का हम फिर से एक बार रहने की व्यवस्था कर देंगे। इसी तरह एनएलएफटी समझौते में भी सौ करोड़ रुपया देना था, उसमें से चालीस चालीस की दो किस्तें हमने दे दी हैं और लगभग लगभग जिस अट्ठासी कैडर ने हथियार डाला था उन सबको रिहेबिलिटेशन के लिए भी हमने पूरा हमारा वादा था वो पूरा किया है। मैं आज पांचों संगठन के जो नेता यहाँ है उनको और सीएम को दोनों को वचन देना चाहता हूं, भरोसा दिलाना चाहता हूं, ये सारी शर्तें हम तय किए हुए समय के अंदर ही पूरी करेंगे और लंबा कार्बी आंगलोंग के लिए शांति और विकास का युग का शुरुआत होगा।
सशस्त्र समूह के कैडर के पुनर्वास के लिए जो प्रावधान किया है उसकी भी पूरी चर्चा मेरी Assam के मुख्यमंत्री महोदय से हो गई है। कार्बी कल्याण परिषद की स्थापना का भी एक मसौदा हमने तैयार कर दिया है और कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट उसमें जो संशोधन करना है वो अगले ही बजट सत्र में Assam सरकार लेकर आएगी। इसमें हमारे मन में कोई कंफ्यूजन नहीं है।